हेलो बच्चों, आज हम खाद्य उत्पादन एवं प्रबंधन का अंतिम भाग देखेंगे और इससे पहले जो भी हमने पढ़ा है कि फसल जब उगाते हैं तो कौन-कौन से तकनीकों को अपनाते हैं, कौन-कौन से पद पढ़े हैं, सारी चीज़ों को हम डिटेल में पढ़ चुके हैं। आज हम कुछ नए बिंदुओं पर चर्चा करेंगे, जैसे कि फसल समुन्नति क्या होता है। तो सिंचाई, खाद, उर्वरक और कृषि पद्धतियाँ अपनाकर जो खाद्यान्न होते हैं उसके उत्पादन को बढ़ाया जाता है। यानी हम अलग-अलग प्रकार की खाद, उर्वरक या सिंचाई की नई-नई तकनीकों को अपनाकर विभिन्न प्रकार से बीजोपचार के द्वारा या खरपतवार नियंत्रण द्वारा अलग-अलग नई-नई तकनीकों को अपनाकर हम अपने खाद्यान्न उत्पादन को बढ़ा सकते हैं। तो खाद्यान्न उत्पादन बढ़ाने का दूसरा उपाय उन्नत किस्मों का विकास एवं उपयोग करना है। इसी प्रणाली को हम किस्मों का सुधार या फसल समुन्नति कहते हैं। जैसा कि हमने प्रथम भाग में देखा था कि ये सारी चीज़ें भी कृषि पद्धतियों के अंतर्गत ही आती हैं या कृषि विज्ञान के अंतर्गत ही आता है, जैसे मशरूम की खेती हो या कुक्कुट पालन हो, मत्स्य पालन हो, ये सारी चीज़ें भी कृषि विज्ञान का ही एक भाग है। तो जैसे देखिए, मशरूम की खेती आजकल बहुत ज़्यादा प्रचलन में है। कई लोग इस मशरूम उत्पादन को अपने रोज़गार में भी शामिल कर रहे हैं और चूँकि मशरूम में बहुत अधिक मात्रा में प्रोटीन होता है तो इसका किस प्रकार से उत्पादन होता है या वास्तव में मशरूम क्या है, तो आपने देखा होगा कि बरसात के दिनों में जो लकड़ी है, पैरा है, उस पर सफ़ेद भूरे रंग की छोटी-छोटी छतरी के समान रचनाएं दिखाई देती हैं, यही मशरूम है। तो अलग-अलग स्थानों में इन्हें अलग-अलग नाम से भी जाना जाता है, जैसे कहीं पर फूटू, कहीं खुम्बी, कहीं ढिंगरी, इस नाम से जाना जाता है। तो वास्तव में जो मशरूम है वो एक प्रकार का कवक है, फंजाई है, जिसमें कि protein, vitamin B complex, vitamin C और विभिन्न प्रकार के खनिज लवण और फाइबर्स या रेशे होते हैं। तो इन्हें विश्व में खाद्य पदार्थों की श्रेणी में एक विशेष स्थान प्राप्त है और ये कहा जाता है कि इसमें प्रोटीन, विटामिन काफ़ी अधिक मात्रा में पाई जाती है, जिससे हमारे शरीर में पोषक तत्वों की जो कमी है उसकी पूर्ति होती है। मशरूम की खेती या मशरूम कल्चर किस प्रकार किया जाता है, चलिए अब हम इसे जानें। मशरूम को गेहूं का भूसा, पैराकुट्टी या अन्य माध्यम में मशरूम के स्पॉन या जिसे बीज कहते हैं, इसको मिलाकर बनाया जाता है। व्यावसायिक रूप से हमारे देश में मशरूम के दो मुख्य किस्मों की खेती होती है। पहला है ढिंगरी मशरूम और दूसरा है सफ़ेद बटन मशरूम या ऑयस्टर मशरूम। गेहूं के भूसे अथवा पैराकुट्टी जिसे कि माध्यम कहा जाता है, इसे पानी में लगभग 14 से 20 घंटे तक भिगोने के बाद 2 घंटे तक उसे उबाला जाता है या उसको उपचारित किया जाता है किसी कवकनाशी या जीवाणुनाशी के द्वारा। पानी को फिर निथार करके उस माध्यम में मशरूम के स्पॉन मिलाकर थैलियों जिसमें कि छोटे-छोटे छिद्र बने होते हैं उसमें भर दिया जाता है। एक कमरे में जिसका तापमान 20 डिग्री सेंटीग्रेड से 25 डिग्री सेंटीग्रेड हो रख देते हैं। दो तीन सप्ताह बाद हम देखते हैं कि जो माध्यम है वह सफ़ेद दूधिया रंग के पिंड में परिवर्तित हो जाता है। इस अवस्था में पॉलीथीन को अलग कर देते हैं, क्योंकि अब वो पूरा माध्यम जो पैराकुट्टी जिसमें कि स्पान डाला हुआ था इसका वो पूरा जो माध्यम है वो एक कड़ा पिंड बन जाता है, तो थैलियों को निकाल दिया जाता है उसमें से। अब दो तीन दिनों में इससे छोटे-छोटे गोल दाने की समान संरचनाएं निकल आती हैं। ये पाँच से सात दिनों में ये पूर्ण छतरी का रूप ले लेती हैं, जिसे तोड़ दिया जाता है और यही मशरूम होता है। तो मशरूम की कई प्रजातियाँ ऐसी भी होती हैं जो कि खाने लायक नहीं होती हैं, जो विषैली होती हैं। जंतुओं से प्राप्त होने वाले कौन-कौन से खाद्य पदार्थ हैं? कुछ बहुत प्रमुख हैं जो हमारे जीवन में बहुत ज़्यादा उपयोग होते हैं, जैसे दूध है, अंडा है, दही, मक्खन, घी, इन सभी चीज़ों का हम प्रतिदिन अपने जीवन में उपयोग करते हैं। तो मनुष्य अपने भोजन संबंधी आवश्यकताओं की पूर्ति फसल से तो करते ही हैं, पशुओं एवं जंतुओं से प्राप्त उत्पाद द्वारा भी करते हैं। तो शरीर की वृद्धि के लिए आप सभी जानते हैं कि प्रोटीन बहुत आवश्यक है। तो ये प्रोटीन हमें प्राप्त होती है दाल से, और दाल के अतिरिक्त हमें दूध से, अंडे से, मांस से प्राप्त होती है। तो हम उन सभी पशुओं को पालते हैं जिनसे हमारे भोजन संबंधी आवश्यकताओं की पूर्ति होती है। तो वैज्ञानिक तरीके से जब पशुओं की देखभाल की जाए और पशुओं को वैज्ञानिक तरीके से पालने की जो विधि है ये होती है पशुपालन। दुग्ध उत्पादन, तो देखिए हमारे देश में आप सभी जानते हैं कि गाय, भैंस ये बहुत अधिक मात्रा में हैं और ये दुधारू पशु होते हैं जिनसे हम दूध प्राप्त करते हैं। इन्हें बड़े स्तर पर डेयरी फार्म में पाला जाता है। भैंस बहुत अधिक दूध उत्पादन करते हैं, लेकिन गाय दुग्ध उत्पादन के मुख्य स्रोत के रूप में माने जाते हैं। दुधारू पशुओं के पालन के लिए उनके उचित पोषण के लिए उनके देखभाल, संरक्षण और प्रजनन की आवश्यकता होती है। तो इनके आहार में घास, सूखा चारा जिसमें कि पैरा, गेहूँ का भूसा, हरा चारा, ये सारी चीज़ें शामिल होती हैं। यदि हम दुधारू पशु के आहार की बात करते हैं तो हमें ये प्रयास करना चाहिए कि उनके पोषक जो आहार हैं उसमें और अधिक पौष्टिकता बढ़े। तो उसके लिए इसमें सरसों तथा कपास की खली मिलाई जाती है। पशुओं के अच्छे स्वास्थ्य के लिए पर्याप्त मात्रा में पोषक आहार के साथ-साथ समय-समय पर पशुओं की सफाई और उनका चिकित्सकीय परामर्श भी बहुत आवश्यक होता है। पेयजल की उपलब्धता भी बहुत आवश्यक है। पशु गृह जहाँ पर पशुओं को रखा जाता है, बड़े-बड़े जो डेयरी फार्म है या घरों में जो पशुओं का पालन करते हैं, रखे जाने वाली जगह को स्वच्छ रखें, हवादार हुआ जगह, तो इस प्रकार से चीज़ों को ध्यान रख के हम पशुओं की उचित देखभाल कर सकते हैं, उचित पोषण दे सकते हैं। संकरण द्वारा भी, यानी संकरण के द्वारा जब अच्छी जाति की या अच्छी नस्ल की गाय या जो भैंस है या जो दुग्ध उत्पादक जो भी पशु हैं वो संकरण द्वारा भी प्राप्त किए जाते हैं, तो इससे उन्नत नस्लें प्राप्त होती हैं, विकसित की जाती हैं। अधिक दूध देने वाले गायों की नस्लें कौन-कौन सी हैं देखिए, फ्रेजियन, साहिवाल, होलिस्टिन फ्रेजियन, ये सभी हैं यहाँ पर गाय की नस्लें जो कि अधिक मात्रा में दूध देते हैं। इसी प्रकार से भैंस की नस्ल में देखिए मुर्रा है, तो ये सारे जो नस्ल हैं जो अधिक दुग्ध उत्पादक होते हैं। कुक्कुट पालन, तो कुक्कुट पालन जब अंडे या मांस की प्राप्ति करनी होती तो यहाँ पर मुर्गी, बतख इत्यादि पक्षियों को पालना, यानी जब मुर्गी पालन करते हैं या बतख पालन करते हैं तो उनसे हम प्राप्त करते हैं अंडा या मांस, इनका पालन करना ही कहलाता है कुक्कुट पालन। तो इसके लिए क्या-क्या किया जाता है, मुर्गियों को आप देखते हैं कि घरों में भी पाला जाता है और बड़े-बड़े कुक्कुट फार्म में भी पाला जाता है। मुर्गी अंडों को 21 दिनों तक सेती है, इसे ऊष्मायन काल कहा जाता है। तो जो बड़े कुक्कुट फार्म में अंडे सेने के लिए विशेष प्रकार के जो ऊष्मायित्र होते हैं या इंक्यूबेटर का प्रयोग किया जाता है, क्योंकि बहुत अधिक मात्रा में वहाँ अंडे का उत्पादन होता है, बहुत अधिक मात्रा में मुर्गी या बत्तख का पालन होता है बड़े-बड़े फार्म्स में, तो वहाँ पर इंक्यूबेटर का प्रयोग किया जाता है इस सेती क्रिया के लिए। तो इनके द्वारा अंडे को उपयुक्त नमी भी प्राप्त होती है, उष्णता भी प्राप्त होती है, जो अंडे में भ्रूण के विकास एवं अंडों से चूजों के बाहर आने, जिसे हम स्फुटन भी कहते हैं, इसमें सहायक होते हैं। कुक्कुट पालन में मुर्गी पालक जो है वो अंडों को उपयुक्त उष्णता प्रदान करने के लिए कभी-कभी इनके नीचे पुआल बिछा देते हैं। अंडों पर बैठी मुर्गी को ब्रूडी मुर्गी कहते हैं। सातवें और नौवें दिन अंडों की जांच कर जो अनिषेचित अंडे हैं उन्हें अलग कर दिया जाता है। शीतकाल में दिन की अवधि के छोटे होने और वायु में नमी अधिक होने के कारण पर्याप्त मात्रा में भोजन नहीं मिल पाने से अंडे का उत्पादन भी घट जाता है। अंडे का जो कवच होता है बच्चों, वो कैल्शियम कार्बोनेट का बना होता है और अंडे के मध्य में जो पीली रचना होती है उसे योक कहते हैं, जो पारदर्शी एल्बुमिन से घिरी होती है। पारदर्शी भाग में प्रोटीन की बहुत अधिक मात्रा पाई जाती है। कुक्कुट पालन से ही संबंधित कुछ और चीज़ें हम जान लेते हैं कि कुक्कुट को या जिसे हम मुर्गी या बतख के वर्ग में बांटते हैं तो उनके भोजन में कीड़े मकोड़े, वनस्पति, कंकड़ ये सारी चीज़ें रहती हैं। तो ये कंकड़ उनके भोजन को पीसने का कार्य करते हैं और इसके आहार में चूना पत्थर भी कई बार मिलाया जाता है और इस कारण से जो इसके अंडे में कवच होती है जो कि कैल्शियम कार्बोनेट की बनी होती है, इसी के निर्माण हेतु इनके आहार में कई बार चूना पत्थर भी डाला जाता है। कुक्कुट फार्म में जो दड़बे होते हैं उसमें वायु के आवागमन और प्रकाश की उचित व्यवस्था होनी चाहिए। पक्षियों के जो अपशिष्ट हैं उसका प्रयोग खाद के रूप में किया जाता है और अधिक अंडों को प्राप्त करने के लिए या मांस जैसे जहाँ ब्रॉयलर प्रजाति का प्रयोग किया जाता है तो संकरण तकनीक द्वारा कुक्कुट की उन्नत जो नस्ल है उसका विकास किया गया है। वाइट लेग हॉर्न है, रोडे आइलैंड रेड है, तो ये कुछ प्रमुख नस्लें हैं। अब देखिए मत्स्य पालन। मत्स्य यानी मछली, तो मछलियों का पालन किस प्रकार से किया जाता है? तो मछलियाँ नदियों में होती हैं, तालाब में होती हैं, समुद्र में भी कुछ मछलियाँ होती हैं। तो अब जब इसे पालन करना होता है तो इसका एक निश्चित क्षेत्र बाँध दिया जाता है जहाँ पर मत्स्य पालन किया जाएगा। तो मत्स्य जो है नदियों और समुद्र के तटीय क्षेत्र में रहने वाले जन समुदाय का एक महत्वपूर्ण भोजन है। जो भी, जो जिस जगह पे रहता है और उस जगह में जिस प्रकार का भोजन उपलब्ध होता है, वास्तव में वहाँ के लोगों के आहार में वो एक बहुत ही मुख्य आहार के रूप में शामिल हो जाता है। तो इसलिए देखा गया है कि जो नदी हैं, तालाब हैं या समुद्र हैं, उसके तट पे रहने वाले लोगों का जो मुख्य भोजन है वो मछली हो जाता है या मत्स्य होता है। तो यह जंतु प्रोटीन का एक बहुत अच्छा स्रोत होता है, यानी प्रोटीन होती है मछलियों में। तो कॉड और जो शार्क मछलियाँ होती है उसका जो तेल है वह विटामिन डी का स्रोत होता है। मछली का उपयोग प्रायः शुष्क और डब्बाबंद आहार के रूप में भी किया जाता है। मछलियों का उपयोग कुक्कुट और मवेशियों के आहार के रूप में भी किया जाता है। मछली के जो विभिन्न भाग हैं, पूंछ, उनके जो पंख हैं या हड्डियां हैं, इसका उपयोग उर्वरक के रूप में भी किया जाता है। ठीक है, तो बड़े स्तर पर मछलियों को पालना, बहुत अधिक मात्रा में मछली का उत्पादन करना ही मत्स्य पालन कहलाता है। मछली फार्म मत्स्य स्फुटन तालाब को नर्सरी कहा जाता है। यहाँ पर मछली पालन किया जाता है, इस भाग को नर्सरी कहा जाता है। इन तालाबों में स्फुटन के पश्चात जो छोटी मछलियाँ हैं वो विकसित की जाती हैं और इन्हें फिर वृद्धि और विकास यानी इनके संवर्धन हेतु इन्हें फिर बड़े तालाबों में डाल दिया जाता है। अब इन बड़े तालाबों में इनके लिए उचित आहार की व्यवस्था करनी होती है, पर्याप्त ऑक्सीजन, प्रकाश की व्यवस्था करनी होती है और समय-समय पर फिर इससे मछलियों को बाहर निकाला जाता है।
जल स्रोत के आधार पर तालाब, झील, नहर, नदी की जो मछलियाँ होती हैं, इन्हें हम अलवणक मछली भी कहते हैं, जैसे कि कतला मछली, लोबियो, रोहू तथा सागर और महासागर की जो मछलियाँ होती हैं उसे लवणक मछलियाँ कहते हैं। टूना तथा कॉड कहलाती हैं। प्रजनन एवं संकरण विधि द्वारा कम समय में बहुत ज़्यादा मात्रा में या बहुत तेज़ी से वृद्धि करने वाली नस्लों का विकास किया जाता है। अब आप देखिए मधुमक्खी पालन, जिससे हमें मधुमक्खियों से शहद प्राप्त होता है, मोम प्राप्त होता है। तो मधुमक्खी पालन भी बड़े स्तर पर किया जाता है। तो मधुमक्खी एक कीट है जिससे हमें शहद प्राप्त होता है। शहद में क्या होता है? शहद में होता है जल, शर्करा, खनिज और एंजाइम। शहद सुपाच्य भी होता है और खाद्य के रूप में इसका नियमित प्रयोग नहीं किया जाता है, किंतु दवा के रूप में आप देखिएगा ये बहुत उपयोगी है। कई बार हमें खांसी होती है तो हम अदरक के रस में थोड़ा मधुरस डाल के या शहद डाल के हम उसे रस बनाकर पी लेते हैं, तो ये खांसी में बहुत अधिक कारगर होती है। तो अधिक शहद प्राप्त करने के लिए मधुमक्खियों को विशेष प्रकार के बनाए हुए बक्सों में पाला जाता है और कृत्रिम रूप से जब मधुमक्खियों का पालन किया जाता है, इस विधि को कहते हैं मधुमक्खी पालन। मधुमक्खी पालन, मधुमक्खियाँ जो हैं प्रायः वनों में पाई जाती हैं और ऊंचे ऊंचे जो वृक्ष हैं, बड़ी बड़ी जो इमारतें होती हैं, वहाँ पर ये अपने घर बना लेते हैं। इन घरों को छत्ता कहते हैं। देखिए आपने ऐसा देखा होगा, इस प्रकार का मधुमक्खी का छत्ता होता है। मधुमक्खी पालन हेतु बनाए गए विशेष प्रकार के बक्से इनके लिए छत्तों का कार्य करते हैं। इन बक्सों में, मतलब मधुमक्खियाँ जब जंगलों में अपने लिए घर बनाती हैं तो एक छत्ते जैसा बनाती हैं, तो बक्सों को भी इसी प्रकार डिज़ाइन किया जाता है कि वह उनके लिए एक छत्ते जैसा कार्य करता है। तो वो सारी गतिविधियाँ उसी में संपन्न करते हैं। तो जो रानी मक्खी होती है वे अंडे देने का कार्य करती है और अंडे से लार्वा और फिर प्यूपा का बनना, और जो श्रमिक मक्खी होती है उसके द्वारा उसकी देखभाल के अलावा फूलों का पराग चूस कर उसे शहद में परिवर्तित करना, ये सारी गतिविधियाँ जब संपन्न होती हैं तो मशीन द्वारा या फिर हाथ द्वारा शहद निकालने का कार्य किया जाता है। तो ये सारी प्रक्रिया उसी बक्से के अंदर ही होती है, यानी रानी मक्खी द्वारा अंडे देना, लार्वा का प्यूपा में बदलना और फिर उसके बाद जो श्रमिक मक्खी द्वारा देखभाल करना, विभिन्न प्रकार से फूलों के पराग चूसकर मधु में परिवर्तित करना, ये सारी गतिविधियाँ वहीं पर होती हैं। तो प्रायः देखा गया है कि शहद को साफ़ किया जाता है और साफ़ करने के बाद जो वायुरोधी बोतल होती है उसमें संग्रहित किया जाता है। तो मधुमक्खी पालन से शहद के साथ-साथ मोम भी प्राप्त किया जाता है। उसके जो छत्ते होते हैं ना, वो मोम की तरह हो जाते हैं। इस पाठ में हमने क्या सीखा?
सबसे पहला कि वैज्ञानिक तौर तरीके से जब पशुओं की देखभाल की जाए या उन्हें पालने की जो विधि होती है उसे हम पशुपालन कहते हैं, है ना। दूसरा है कि दूध प्राप्ति के लिए गाय भैंस पाले जाते हैं, तो दुग्ध उत्पादन या डेयरी फार्म में इन्हें पाला जाता है और अधिक मात्रा में दूध उत्पादन किया जाता है। अंडे, मांस इत्यादि प्राप्त करने के लिए हम कुक्कुट पालन का सहारा लेते हैं। मछलियों को प्राप्त करने के लिए मत्स्य पालन किया जाता है। शहद की प्राप्ति के लिए मधुमक्खियों को कृत्रिम रूप से पालन किया जाता है, जिसे हम कहते हैं मधुमक्खी पालन। शहद में शर्करा है, जल है और बहुत अधिक मात्रा में यहाँ पर एंजाइम भी पाया जाता है, जो औषधि के रूप में भी प्रयोग किया जाता है। अंडों पर बैठी मुर्गी को ब्रूडी मुर्गी कहते हैं। बच्चों, आपके लिए यहाँ प्रश्न कम है, केवल दो ही प्रश्न हैं, लेकिन ये सभी प्रश्न बहुत ही मुख्य हैं। जैसे देखिए, फसल समुन्नति से आप क्या समझते हैं, तो परिभाषा देंगे आप लोग। और जो टिप्पणी लिखिए शब्द है, टिप्पणी का अर्थ है कि आपको दुग्ध उत्पादन, मत्स्य पालन, मशरूम कल्चर, शीत भंडार गृह, कुक्कुट पालन, इन सभी के बारे में बहुत ही सुंदर तरीके से जो भी आपने समझा है कि क्या होता है, पहले आपको परिभाषा देना है और उसमें किस प्रकार के जीव के लिए है, जैसे दुग्ध उत्पादन है तो दुग्ध उत्पादक जीव कौन-कौन से हैं उसके बारे में आप लिखेंगे और कौन-कौन से मुख्य कारक होते हैं जो दुग्ध उत्पादन को प्रभावित करते हैं या मत्स्य पालन को प्रभावित करते हैं या कुक्कुट पालन को प्रभावित करते हैं, तो इन सभी के मुख्य मुख्य बिंदु को देते हुए आपको इन पे टिप्पणी लिखना है। तो यहाँ पर आपके लिए जो प्रश्न संख्या है वो देखा जाए तो छः है, तो आपको इनको सबको अच्छी तरह से लिखना है। सभी में से मुख्य मुख्य बिंदुओं को लेते हुए अपने प्रश्न को उत्तर देना है। तो बच्चों, आपको यह पाठ कैसा लगा? उम्मीद है कि आपको समझ आया होगा, क्योंकि इस पाठ में सारी चीज़ें आप जानते हैं। कई बार आप टीवी में देखते हैं, कई बार डॉक्यूमेंट्री पिक्चर वगैरह देखते हैं, उसमें भी आपने देखा है इस प्रकार का। तो और कई बार आपने किताबों में, न्यूज़पेपर में भी थोड़ा बहुत पढ़ा होगा। तो जो भी आपका नॉलेज है इससे संबंधित, और उम्मीद है कि आपको जो भी आज पढ़ाया गया वो थोड़ा और समझ में आया होगा। तो ज़रूर आप लोग इसे पढ़िए और जो भी गृह कार्य बच्चों अब तक आपको दिया गया है, उम्मीद है कि आप इन सभी को अपने नोट कॉपी में ज़रूर बना रहे होंगे। ईमानदार रहिए बच्चों और विज्ञान को हमेशा अपने जीवन के साथ जोड़कर पढ़िए। खुश रहिए, पढ़ते रहिए।